मैं अरिंदम, मेरा वीडियो में आपका स्वागत है। देखिए, ये जो अमेज़न पे क्रेडिट कार्ड है, इसके लिए मैंने पहले भी आप लोगों को एक TRICK दिया था जो मेरा चैनल पे है। उस TRICK को यूज़ करके आप बहुत सारे यूज़र को एक कार्ड बिल्कुल फ्री में मिल गया और प्री अप्रूव ऑफर के बेस में। आज जो मैं TRICK बताऊंगा वो बिल्कुल नया TRICK है और इसको यूज़ करके आपको एक कार्ड आसानी से मिल सकता है। आपको पता है ये जो कार्ड है वो कैसे मिलता है। ICICI बैंक आपको क्या करते हैं, जो ICICI बैंक है वो आपको प्री अप्रूव बेस में भी ये कार्ड अभी दे रही है, ठीक है। और कैसे मिलता है, और अमेज़न में भी मिलता है। कि ऐसे अमेज़न में अगर आपका रिलेशनशिप अच्छा है, मतलब कि आप उसको अच्छे तरह से अगर यूज़ करते हो तो आपको मिलता है, ठीक है। तो कैसे मिलता है ICICI बैंक और अमेज़न पे, क्योंकि एक को ब्रांडेड कार्ड है, ये दोनों मिलके आपको एक प्री अप्रूवल बेस में आपको मिल जाता है। तो मैं ये सारे कुछ इस वीडियो में TRICK दिखाऊंगा और प्री अप्रूवल बेस में कैसे मिलता है वो लाइव आपको दिखाऊंगा। इस आप मेरे साथ रहिए। तो आपके पास क्या होना चाहिए, मैंने आपको पहले ही बताया, ICICI बैंक रिकमेंडेड करते हैं और अमेज़न भी रिकमेंडेड करते हैं, तब भी जाके आपको एक कार्ड मिलता है। इसलिए आपके पास पहले एक अमेज़न का अकाउंट होना चाहिए। वो जो अमेज़न का अकाउंट आप जब क्रिएट करेंगे तब आपके मिनी केवाईसी का ऑप्शन है, मिनी केवाईसी आप कर लीजिए, ठीक है। अभी मिनी केवाईसी तो आपने कर लिया, बाद में क्या करना है, उसको फुल केवाईसी में अपग्रेड करना है। अगर इस कार्ड को आपको लेना है तो फुल केवाईसी चाहिए। अब बताएंगे सर फुल केवाईसी कैसे मिलेगा। फुल केवाईसी का बहुत ही आसान सा है और TRICK है। पहले तो आप ऐप में जाइए, उसमें आपको आप मिनी केवाईसी कीजिए। आपका अगर आपके पास आधार कार्ड है तो वो दीजिए, वोटर कार्ड है तो वो दीजिए, नहीं तो पैन कार्ड है तो वो दीजिए। उसके बाद कुछ भी प्रोडक्ट आप ऑर्डर कर दीजिए, कोई भी प्रोडक्ट, उसको डिलीवरी ले लीजिए। आपके पास जब डिलीवरी बॉय आ जाएगा, तब डिलीवरी बॉय जब आपके पास आ जाएगा उसको बोलिए कि सर मुझे फुल केवाईसी करना है। वो आपके वहाँ पे वो, और एक बात, जो आप ऑर्डर करेंगे वो फुलफिल बाय अमेज़न होना है, मतलब कि अमेज़न का खुद का प्रोडक्ट होना चाहिए। तो क्या उसके लिए क्या होगा, अमेज़न का जो वेरीफाइड जो आपका जो कुरियर बॉय है वो आपके पास आएंगे और उसको बोलिए फुल केवाईसी कर दीजिए, तो आपका फुल केवाईसी भी आसानी से हो जाएगा। वो आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देंगे और आपको आपका एक पिक्चर लेंगे और उसके बाद आपका फुल केवाईसी हो जाएगा। ऐसे करके आप फुल केवाईसी कर लीजिए। मैंने क्यों बताया फुल केवाईसी, वो आगे TRICK में मैं अभी दिखाऊंगा।
तो आपके पास ये तो हो गया। दूसरे बात दूसरे बात क्या है, आपके पास आईसीआईसीआई बैंक का अगर एक डेबिट कार्ड है तो बहुत ही काम आसानी से हो जाएगा, क्योंकि डेबिट कार्ड क्यों है वो भी मैं इस ट्रिक में बताऊंगा। तो इसके लिए आप आईसीआईसीआई बैंक में एक नॉर्मल सा अकाउंट भी आपके पास होना चाहिए, नहीं तो आप जो उसका जीरो बैलेंस अकाउंट है वो भी चलेगा। जीरो बैलेंस अकाउंट में भी ये ऑफ़र काम करेगा, ठीक है। आप ऑनलाइन भी जीरो बैलेंस अकाउंट क्रिएट कर लीजिए, क्योंकि आपको चाहिए एक डेबिट कार्ड, वो डिजिटली हो कि फिजिकल हो वो उसका मतलब नहीं, एक डेबिट कार्ड चाहिए आईसीआईसीआई बैंक का। उसके बाद क्या करेंगे, वो जो डेबिट कार्ड आपको मिला है वो आपका अमेज़न अकाउंट में ऐड कर लीजिए। अभी मैं आपको लाइव दिखाऊंगा इस ट्रिक को, तो इसलिए मैं मेरा मोबाइल में अभी अमेज़न ऐप ओपन करता हूँ। तो आप ट्रिक अच्छे तरह से देख लीजिए तो आपको अभी हो जाएगा। ये मेरा अमेज़न का वाह ऐप है, तो इसमें क्या क्या जो फ्रेंड का मुझे मिला है उस फ्रेंड का ओ टी पी दे के मैं यहाँ पे इंटर किया और उस उसका अकाउंट में मैं दिखाऊंगा, क्योंकि वो जो प्री अप्रूवल ऑफर ऑफर मिला है वो भी आपको मैं अभी लाइव दिखाऊंगा। उसके बाद देखिए सर्च ऑप्शन में है, इसके इसके यहाँ पे आप कुछ भी सर्च कर लीजिए। मैं jeans pant for men search कर लेती हूँ कुछ प्रोडक्ट। इसमें आपको देखना है बेस्ट सेलर कौन सा है, ठीक है। बेस्ट सेलर देखिए ये बेस्ट सेलर है, इसको मैं सिलेक्ट कर लेती हूँ। तो अभी बेस्ट सेलर जो है उसको मैं सिलेक्ट कर लेती हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पे साइज़ चॉइस करने के लिए बोलेंगे तो मैं एक साइज़ ले लेती हूँ, जो भी साइज़ आपका है वो आप ले लीजिए, कोई बात नहीं। ये ये ट्रिक में है, अभी स्किप मत कीजिए क्योंकि अंदर में एक ट्रिक है। अभी देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखना है, फुलफिल बाय अमेज़न होना चाहिए, बिल्कुल ये फुलफिल बाय अमेज़न होना चाहिए। उसके बाद आप क्वांटिटी क्वांटिटी को यहाँ से आप ज़्यादा कर लीजिए, ठीक है। अब क्वांटिटी मैं क्या कर लेती हूँ, फोर कर लेती हूँ। आपके पास जितना रुपया है आप उतना ही कर लीजिए, मगर आप मैं आपको बताऊंगा वो सिक्स हंड्रेड के ऊपर में कर लीजिए, क्योंकि आपको डिलीवरी चार्ज नहीं देना है, ठीक है। अभी ट्रिक है, रुकिए रुकिए, कोई बात नहीं, अभी ट्रिक है। अभी बाय now में जाइए, ठीक है। बाय now में जाके अभी देखिए मेरा एड्रेस आ जाएगा, ठीक है। एक एड्रेस आ गया जो, और आपके पास अगर कोई एड्रेस सिलेक्ट नहीं है तो आप एक एड्रेस वहाँ पे डाल लीजिए। उसके बाद मैं कर लेती हूँ डिलीवर दिस एड्रेस, इसमें मैं डिलीवर करने के लिए जाता हूँ। अभी एक पेज ओपन होगा, ठीक है, जिसमें आपके पास अगर अमेज़न पे में कुछ बैलेंस है वो दिखाएंगे, और अमेज़न पे ICICI जो सॉरी अमेज़न पे में जो आपका बहुत सारी जो कार्ड है वो दिखाएंगे। मैंने पहले ही आपको बताया था कि डेबिट कार्ड जो है उसमें ऐड कर लीजिए, तो मैंने तो किया। तो मैं क्या करती हूँ, वो जो डेबिट कार्ड है उससे मैं पेमेंट कर देती हूँ। अभी आपको पेमेंट करना है तो मैं पेमेंट कर देती हूँ, ठीक है। तो इसके लिए आपको जस्ट मैं यहाँ पे पेमेंट के लिए मैं मैं सीसीबी डाल दिया, उसके बाद कंटिन्यू में क्लिक कर दिया, ठीक है। अभी पेमेंट होगा। पेमेंट में देखिए, पेमेंट करने के लिए देखिए प्लेस ऑर्डर आपको यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट कैशबैक दिखा रही है, छोड़ दीजिए कोई बात नहीं। फ्री डिलीवरी है और आप जहाँ से पेमेंट करेंगे वो मेथड देखेंगे। उसके बाद देखिए आपको you are eligible for two hundred cashback, यहाँ पे दिखा रही है टू हंड्रेड कैशबैक भी मिलेगा अगर मैं इसको पेमेंट कर देती हूँ, ठीक है, कोई बात नहीं, मैं पेमेंट कर देती हूँ। अब उसके बाद प्लेस your order, आप ऑर्डर में रुकिए, आप मुझे पता है आपको ये पता है कैसे ऑर्डर, मगर इसमें भी TRICK है, रुकिए। अभी ओटीपी आएंगे, इस ओटीपी को फिलअप करना है, ठीक है। मैं ओटीपी के लिए वेट करती हूँ, देखता हूँ क्या ओटीपी आता है। ओटीपी आ गया ICICI बैंक से, मैं इसको अप्रूव कर देती हूँ। ICICI बैंक से मेरा ओटीपी आ गया, ये देखिए ये ओटीपी था ICICI बैंक से, मैं इसको ऑर्डर प्लेस कर दिया, ठीक है। अभी देखिए ऑर्डर प्लेस thank you, ये ऐसे करके आपको ऑर्डर प्लेस करना है। ऑर्डर प्लेस करने के बाद रुकिए, अभी TRICK है। अभी देखिए यहाँ पे दिखाएंगे कंटिन्यू, कंटिन्यू शॉपिंग, यहाँ पे जाइए। अभी आपको क्या करना है वो मैं अभी आपको ऑर्डर प्लेस हो गया, ठीक है। मेरा डेबिट कार्ड से जो स्पेंड हुआ है वो भी दिखा रही है। अब आप क्या करेंगे, आप अब होम पेज में जाइए, यहाँ पे जाइए, यहाँ पे जाके आप ऑर्डर सेक्शन में जाइए, आपका जो ऑर्डर है वो, वो वाला आप ऑर्डर देखिए। यहाँ पे देखिए, अभी देखिए अराइविंग जो है वो आपको दिखाएंगे कब वो आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद इसको सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद देखिए order today ship, arriving delay, अभी कहाँ पे लेना है। अभी देखिए कैंसिल ऑप्शन है, ठीक है। इसमें आप देखेंगे ए कैंसिल ऑप्शन आपने चूज़ किया। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये ऑप्शन हो जाएगा सिलेक्ट फॉर रीज़न, आपको कुछ ऑप्शनल रीज़न है वो आप कुछ भी दे दीजिए, कुछ भी। अम, उसके बाद चेक कैंसिल चेक आइटम्स वो दिखा रही है, ठीक है। आप कैंसिल चेक आइटम में क्लिक कर दीजिए। अभी देखिए, अभी देखिए, हाँ ये जो ऑर्डर है मेरा तुरंत कैंसिल हो गया, मगर आपके वहाँ पे ये तुरंत कैंसिल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे आपको TRICK है। मैं अभी आपको TRICK समझ में, वो जो कैंसिल जब आते हैं ना, क्या है मेरा ये जो फ्रेंड है उसके ऑलरेडी वो क्या किया, कस्टमर केयर से बात किया। आपको भी करना है कैंसिल करने के, आप तो ऑर्डर कर दिया, उसके बाद आप कस्टमर केयर से बात कीजिए कि सर मुझे ये कैंसिल करना है, ये जो प्रोडक्ट मैंने ऑर्डर किया इसको कैंसिल करना है। तो उन्होंने बताया कि, कि ठीक है कैंसिल तो मैं कर दूंगा। तो आपको बताना है वो जो रिफ़ंड है ना, रिफ़ंड, वो रिफ़ंड आपको अमेज़न पे में लेना है, ठीक है। वो आपको कार्ड में नहीं चाहिए, वो जो डेबिट कार्ड है उस डेबिट कार्ड में आप रिफंड मत लीजिए। क्यों, मैं अभी बताती हूँ। और मेरा जो फ्रेंड का जो अकाउंट है ऑलरेडी उन्होंने क्या क्या जो भी ऑर्डर देंगे वो रिफंड होगा, और रिफंड होकर ऑटोमेटिकली उसका जो ओरिजिनल सॉरी उसका जो अमेज़न पे का जो है वो अमेज़न पे में ऐड हो जाएगा। इसलिए वहाँ पे ऑप्शन नहीं दिखा है। आप आपका आप अगर पहली बार करेंगे तो आपको शायद ऑप्शन दिखाएंगे कि आप ओरिजिनल पेमेंट मेथड में लेना चाहती है और नहीं तो आपको क्या क्या पे लेना है, आपका जो अमेज़न पे में है उसमें लेना है। आप सिंपली चूज़ करेंगे अमेज़न पे में। क्यों, मैं अभी बताता हूँ। रिसेंटली ICICI bank, ICICI bank नहीं तो कुछ बहुत सारी बैंक का क्या करते हैं, कस्ट वो कार्ड लेने के लिए हम लोग पहले क्या करते थे, कुछ ऐड कर लेते थे कहाँ पे, अमेज़न पे में, ठीक है। तो पहले जो हम लोग क्या करते थे, अमेज़न पे में बहुत सारी ऐड किया, ठीक है। वो जो ऐड करते थे उसमें लिखा हुआ आते थे कि अमेज़न मर्चेंट नेम, वहाँ पे लिखा हुआ आते थे, मर्चेंट नेम पे आप जाइए वहाँ पे दिखा लिखा हुआ आते हैं कि अमेज़न, ठीक है। तो तब कोई भी बैंक जो ICICI बैंक हो, कोई दूसरा कोई बैंक, उसको पता नहीं चलते थे जब बंदा मनी ऐड किया और कुछ प्रोडक्ट लिया, वो मर्च वो बैंक को पता नहीं चलते थे। इसलिए ICICI बैंक ने अभी क्या किया, ICICI बैंक अभी एक यहाँ पे एक उन्होंने एक मतलब कि एक TRICK लगा दिया। क्या TRICK लगा दिया, अगर आप ऐड मनी करती हो तो आपको, अगर आप ऐड मनी करते हो तो मर्चेंट नेम जो है ना, मर्चेंट नेम आपको वहाँ पे दिखाएंगे अमेज़न, नहीं तो नहीं तो अमेज़न पे ऐसे करके लिखा हुआ आते है। और अगर आप शॉपिंग करती हो तो दूसरा लिखा हुआ आ जाती है कि वहाँ पे लिखा लिखा आ जाती है कि अमेज़न फॉर शॉपिंग, मतलब कि वह नहीं तो अमेज़न फैशन, ऐसे करके वो लिखा पे। क्योंकि आप जब ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपके पास जो एसएमएस आ जाएगा, वो एसएमएस में आप देख लेंगे ना कि आपके पास क्या एसएमएस लिखा हुआ आता है। क्योंकि मेरे पास जो एसएमएस है वो मैं अभी आपको दिखाती हूँ, रुकिए। तो एसएमएस जो है, क्योंकि बैंक का शायद एसएमएस, हाँ अभी जो वो वो आप देखेंगे वहाँ पे लिखा हुआ आएंगे अमेज़न पे नहीं लिखा आएंगे, अमेज़न शॉपिंग नहीं तो अमेज़न, ऐसे करके मर्चेंट, जिसमें पता चल जाता है जो मर्चेंट मतलब कि जो बैंक है उसको पता चल जाती है आप शॉपिंग किया, ठीक है, इसके लिए शॉपिंग किया। अभी देखिए, अभी TRICK है, हर महीने अगर आप ऐसे ही ऑर्डर करेंगे और कैंसिल कर देंगे और रिफंड ले लेंगे आपके अमेज़न पे में, ऐसे ही अगर करते रहेंगे तो ICICI बैंक का जो डेबिट कार्ड है उसमें आपको बहुत सारी कैशबैक भी मिल जाएगा, ठीक है।
और उसके बाद और आपका जो वहाँ पे जो आपका पासबुक है वहाँ पे देखिए, पासबुक में आप देखिए वहाँ पे बहुत सारी ट्रांजैक्शन है, सब अमेज़न का शॉपिंग में है। क्योंकि ICICI बैंक को तो पता नहीं चल जाएगा कि आप वो प्रोडक्ट कैंसिल कर दिया। और रिफंड जो है बंदा रिफंड आपके अगर कस्ट अगर आपको ऑप्शन आती है तो ऑप्शन पे कीजिए, नहीं तो कस्टमर केयर से बात कीजिए, सर मुझे रिफंड दे दिए अमेज़न पे में, और आपका तो रिफंड आ जा रही है अमेज़न पे में, वो तो ICICI बैंक को पता नहीं चला जाएगा। ICICI बैंक को लगेगा कि ये तो बंदा हर महीने का क्या कर रही है, अमेज़न से शॉपिंग कर रही है, तो इसको अगर मैं ये वाला कार्ड दे दूँ तो और भी शॉपिंग करेगा, और, और उससे क्या होगा, और ये जो कार्ड है वो दूसरा कोई मर्चेंट पे भी करेगा, तो मुझे क्या है, बैंक को तो फ़ायदा है फ़ायदा है। इसलिए आपको जल्दी से प्री अप्रूव ऑफर आ जाएगा। वो आया है कि नहीं फ्रेंड को, वो भी मैं अभी वीडियो में लाइव दिखाऊंगा। ऐसे करके आप प्री अप्रूव ऑफर ले सकते हो जल्दी से जल्दी। अभी आप बताएंगे सर अमेज़न पे में तो मैंने ले लिया, अभी वो जो अमेज़न पे में तो बैलेंस आ गया, हर महीने आप कीजिए ना, हर महीने नहीं तो एक हफ्ता पहले एक ट्रिक आजमाइए, आपको काम चल जाएगा। अभी तो अमेज़न पे में आपका बहुत सारी बैलेंस भी हो जाएगा, उससे आप मोबाइल रिचार्ज कीजिए, नहीं तो गैस बिल कीजिए, नहीं तो आपको पता ही है सारे कुछ, नहीं तो इंश्योरेंस पे कीजिए। और एक बात, मैं इस वीडियो के बाद में और एक वीडियो अपलोड कर दूंगा जहाँ पे आप क्या करेंगे, आपके पास जितना भी क्रेडिट कार्ड है उस क्रेडिट कार्ड से बैंक में ट्रांसफ़र करेंगे बिल्कुल फ्री में, जीरो चार्जेस, कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। उसके साथ एक ही ट्रिक में है कि आपका जो ये अमेज़न पे का बैलेंस है ये भी बिल्कुल बैंक में आ जाएगा, जीरो चार्जेस, कोई भी चार्जेस नहीं देने होंगे आपका। यही वीडियो मैं तुरंत इसके बाद अपलोड कर देंगे, क्योंकि आपके पास, आप तो बताएंगे सर मेरे पास तो अमेज़न पे में बहुत सारी, मान लीजिए थ्री के हो गया, तो सर इतना तो मुझे मोबाइल रिचार्ज नहीं करना है। नहीं करना है आपको, मैं आपको ट्रिक दे दूंगा, अभी कुछ देर बाद में ही मैं वो अपलोड कर दूंगा कि ये जो थ्री के है इसको आप बैंक पे ले लीजिए, एक ही ट्रिक में आपका क्रेडिट कार्ड का बिल भी चला जाएगा उसमें, और आपका हो, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो, और अगर क्रेडिट कार्ड नहीं है छोड़ दीजिए, अमेज़न पे का जो बैलेंस है वो आपका बैंक में आ जाएगा बिल्कुल फ्री में। ये जो ट्रिक मैंने बताया वो आप आजमाइए, हंड्रेड परसेंट आपको मिल जाएगा। अभी मैं आपको फिर से मेरा जो मोबाइल है वहाँ पे लेके जाते हो, आप कहाँ पे देखेंगे, ठीक है, वो जो आपको मिला है कि नहीं, वो मेरा फ्रेंड को तो मिल जाए, मिल गया। इसमें देखिए, इसमें आ गया। उसके बाद अमेज़न पे में जाइए, तो अमेज़न पे के अभी अमेज़न पे, अमेज़न पे के बाद देखिए, अभी आपको देखिए अभी स्वाइप किया, फिनिश एप्लीकेशन यहाँ पे एक लिखा हुआ है, आप वहाँ पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। तो एप्लीकेशन क्लिक करने के लिए आपको बस वो क्लिक आइए अभी अभी देखिए कंप्लीट योर एप्लीकेशन, क्योंकि वहाँ पे आपको ऑलरेडी नोटिफिकेशन आ जाएगा। इतना ट्रांजैक्शन करने के बाद ये आप कंटिन्यू कर लीजिए, उसके बाद आपको बैंक का जो प्री अप्रूवल वो आपका अमेज़न में दिखा देंगे। उसके बाद आपको ये वाला ऑप्शन वहाँ पे देखें कंप्लीट योर एप्लीकेशन ऐसे लिखा हुआ आ जाएगा। उसके बाद कंप्लीट योर एप्लीकेशन में क्लिक कर दीजिए। जो आपके पास मोबाइल नंबर है उसमें एक ओ टी पी आएंगे, वो ओ टी पी अभी ICICI बैंक से आने दीजिए, ठीक है, वन सिक्स, ठीक है, थ्री फोर फाइव फाइव। उसके बाद वेरीफाई कर दीजिए। देखिए ऐसे करके आपको मिलता है। ऐसे करके आपको यहाँ पे एग्जिस्टिंग जो आपके पास क्रेडिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड जो भी है आपको ऐसे करके एक ऑफ़र दे देंगे। Enter your existing card number जो है वो आपको लिखा हुआ आ जाएंगे। और उसके बाद ये जो आपका एग्जिस्टिंग देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है your ICICI bank credit card नहीं तो डेबिट कार्ड जो भी है वो आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। ऐसे करके आप इसमें सबमिट करेंगे, प्रोसेस कर देंगे, आपको कार्ड तुरंत मिल जाएगा। ऐसे ही ऑफ़र आती है। तो अच्छा, अगर वीडियो को अच्छा लगता है और मेरे साथ रहिए, और भी TRICK है, आपको क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा आसानी से इस सारी की जो मैं TRICK है उसको यूज़ करके। Thank you very much.